नमस्ते दोस्तों, मैं ankur arya आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल satya sanaatan में। तो दोस्तों, पिछली बार जो हमारा विषय चल रहा था वो था श्री गीता जी के ऊपर, और हमने प्रथम अध्याय से शुरू करके दूसरे अध्याय तक इन चीज़ों के ऊपर वार्तालाप किया था कि किस प्रकार से जो हम श्राद्ध मनाते हैं, श्राद्ध तर्पण जिसको हम बोलते हैं, तो वो किस प्रकार से गीता जी के विरुद्ध है। तो प्रश्न यही बनता है कि इन दोनों में से अब हम क्या छोड़ेंगे, क्योंकि दोनों एक दूसरे के विरुद्ध हुए। तो या तो हम गीता जी को मानना छोड़ें या तो हम श्राद्ध तर्पण की जो प्रक्रिया है उसको छोड़ें, क्योंकि सत्य हमेशा एक ही होता है मेरे बंधुओं। तो अब हम यहीं से दूसरा विषय उठाते हैं। पिछले विषय में हमारे पास एक और प्रतिपाद्य विषय निकल कर आया है और वो है आत्मा। तो हमने पिछले विषय में कहा था कि आत्मा अजर अमर अविनाशी है और यह शरीर जो है वो पंच तत्व से मिलकर बना हुआ है और पंच तत्व में वापस विलीन हो जाता है जब हम इसका दाह संस्कार करते हैं। तो हम दाह संस्कार करते हैं और मुस्लिम लोग जो है उसको कब्रिस्तान में दफन करते हैं, क्रिश्चियंस भी दफन करते हैं। दो चीज़ें मैं जानता हूँ कि या तो दाह संस्कार करते हैं या तो फिर इसको बोलते हैं कब्रिस्तान में जाकर उसको गाड़ देना। तो अभी पिछले दिनों मेरे एक भाई से बात हो रही थी, तो उससे ये बात हुई थी कि शिया सुन्नी के विषय में कुछ बात हो रही थी कि शिया जो होते हैं वो सुन्नियों से ज़्यादा बेटर होते हैं। तो मुझे कब्रिस्तान से थोड़ा वो विषय याद आ गया। तो इसको हम थोड़ा और ब्रॉड करके समझेंगे आगे भविष्य में। आज हमारा विषय है कि आत्मा और शरीर, आत्मा और शरीर का जो संबंध है उसके विषय में हम आज बात करना चाहते हैं। तो शरीर पंच तत्व से मिलकर बना है, ये हम सभी जानते हैं, और मरणोपरांत किसी के भी हम यही कहते हैं कि वो तो पंच तत्व में विलीन हो चुके हैं। तो पंच तत्व से यह शरीर बना कैसे, इसको हम साइंटिफिकली कैसे प्रूफ करेंगे, किस तरीके से हम कह सकते हैं कि पंच तत्वों से मिलकर बना हुआ है। हमको किसी ने कह दिया कि जो हमारी घ्राण शक्ति है वो पृथ्वी, और जो हमारा देखने का अर्थात जो हमारी चक्षु की जो शक्ति है वो अग्नि, जो हमारी रसना है वो जल। इस प्रकार से पंच तत्वों का अलग अलग ये कर्ण का यानी कि जो स्वर जो हमारे तलक पहुंचता है, जो मैं बोल रहा हूं और आपके कान तक जो पहुंच रहा है, वो आकाश में तरंग दैर्ध्य के द्वारा जो तरंगों के द्वारा आप तक मेरा जो मेरी जो ध्वनि है वो आप तक पहुंच रही है। यह है अलग विषय है जिसको हम वैशेषिक दर्शन में अलग से पढ़ेंगे। तो आ, किस प्रकार से पंच तत्वों से मिलकर बना है, इसका एक साइंटिफिक, एक एग्जैक्ट और एकमात्र ऐसा सत्य हम सभी को पता होना चाहिए कि हम प्रूफ कर सकें कि यह शरीर जो है वो पंच तत्वों से मिलकर बना हुआ है।
अब हम आते हैं अपने शरीर के ऊपर। अब इस शरीर की जो गति है, मेरे शरीर की जो गति है, हम इसको थोड़ा रिवाइंड करते हैं। तो जब मैं बहुत छोटा था, उससे पहले जब मैं गर्भ में था, तो गर्भ से पहले मैं कहाँ था? तो गर्भ से पहले मैं एक बीज मात्र में था। वो बीज मात्र कहाँ से आया था? जब कोई भी व्यक्ति भोजन ग्रहण करता है तो भोजन के बाद उसका बनता है रस, फिर बनता है रक्त, फिर मेद, मांस, मज्जा और अंतिम जो सप्तम धातु है वो बनता है वीर्य। तो इसी प्रकार से माता और इसी प्रकार से पिता में बनता है वीर्य। तो वीर्य से फिर उनका संयोजन जब होता है तो बनता है अर्बुद, जिसका एक वर्णन न्याय दर्शन में आया है। तो न्याय दर्शन में जिस प्रकार से अर्बुद और उससे पूरा जो फेज क्रिया है बच्चे की नौ महीने की, वो भी बड़ा सुंदर वर्णन न्याय दर्शन में महर्षि गौतम जी ने किया है। उसको हम न्याय दर्शन के जब चक्र आएंगे तो उस समय पढ़ेंगे। तो मित्रों, ये सारी बातें याद रखनी है। अगर कभी ऐसा भी होता है कि हम थोड़ा सा अपने विषयों के साथ बह जाएं, समसामयिक विषयों के साथ बह जाएं, तो आप मुझे प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि हमने ऐसा भी एक विषय भी और पढ़ना है। तो बहुत चमत्कारिक, बहुत ही साइंटिफिक और बहुत ज़्यादा आनंद देने वाला ये विषय होता है। इसको हम भविष्य में साथ साथ मिल बैठ के पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ से एक अर्बुद और अर्बुद से फिर हमारा बच्चे का जो शरीर का जो निर्माण होता है वो शुरू होता है। तो बीज की स्थापना कहाँ से हुई है? वो हुई है अन्न से। अब माता के शरीर में बालक है और बालक को नौ महीने का जो समय है वो व्यतीत करना है। अब हम जब ये हमारे और आपके लिए एकदम व्यवहारिक बात है कि जब माता के गर्भ में कोई भी बालक होता है तो डॉक्टर हो, दाई हो, घर की महिलाएं हो, पुरुष हो, सब बड़ा ख्याल रखते हैं कि अब इनके लिए अच्छे अच्छे पौष्टिक पदार्थ लाए जाएं। तो पौष्टिक पदार्थ क्यों लाते हैं? ताकि जो बालक है, बालक का शरीर का निर्माण बहुत अच्छे तरीके से हो सके। उस शरीर के निर्माण में पोषक पदार्थों का बड़ा योगदान होता है, क्योंकि माता के शरीर में जो भोजन जाता है, जो पोषक तत्व जाते हैं, जो पोषक पदार्थ जाते हैं, उन्हीं से ही बालक के शरीर का निर्माण होता है। अब बालक के शरीर का निर्माण हुआ। अब यहाँ एक और ध्यान रखने वाली योग्य बात है, माता को अगर माल न्यूट्रिशन मिलता है, कुपोषण का अगर वो शिकार होती है, तो बालक भी कुपोषित होगा। माता को अगर अच्छा भोजन प्राप्त होता है तो इस बात की संभावनाएं बहुत ज्यादा तक बढ़ जा हद तक बढ़ जाती हैं कि बालक का जो शरीर होगा वो भी स्वस्थ होगा, सौष्ठव होगा और उसका जितना वजन होना चाहिए उतना होगा। इस बात की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। तो अब दो हमने कंपैरेटिवली दो चीजें रख ली हैं। भोजन कम होने से या कुपोषित होने से बच्चे का स्वास्थ्य भी गिर जाता है और भोजन की मात्रा अच्छी होने से, उसका पोषण अच्छा होने से बच्चे के स्वास्थ्य में भी अच्छी वृद्धि होती है। तो दोनों के दोनों किसको प्रोपोर्शनल टू हो रहे हैं? दोनों के दोनों प्रोपोर्शनल टू भोजन। अच्छा भोजन उसको अगर मिलेगा तो जाके ये शर्त पूरी होगी। तो यानी कि अच्छा शरीर इक्वल टू अच्छा भोजन, यहां तक हमारी बात सिद्ध हुई। अब कोई भी व्यक्ति जब बच, बच्चा बचपन में होता है तो उसको फिर बोलते हैं कि ये कुपोषण का शिकार ना हो जाए। हमारे भारत में बहुत कुपोषित बच्चे हैं, ये इसी वजह से हैं क्योंकि हम लोगों को पोषण देने का नहीं पता है। माता पिता को बच्चे पैदा करने से पहले ये नहीं पता है कि उनका जो बीज है वो कितना पोषित अथवा कुपोषित है। बच्चे को पैदा करने से पहले कोई प्लानिंग नहीं होती है, तो वहां से मतलब जड़ों से ही कमी है। ये एक बहुत ही गहरा विषय है जिसके ऊपर हम फ्यूचर में बात करेंगे। अब बात आती है शरीर की। तो अब मेरा ये शरीर बढ़ता बढ़ता जा रहा है, तो अगर मैं अच्छा खाऊंगा पीऊंगा तो मेरा शरीर अच्छा बढ़ेगा। अगर मैं बहुत बुरा खाऊंगा या अगर खाता भी हूं और उसका बिल्कुल ख्याल नहीं रखता हूं, जो पोषण मुझे मिल रहे हैं मेरा लीवर उसको अच्छे से नहीं एब्जॉर्ब कर पा रहा है, अच्छे से उसका पाचन क्रिया मेरी आंतें नहीं कर पा रही हैं, मेरे अवशोषक जो तंतु हैं वो अच्छे तरीके से रस को ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं, तो भी तो भी मेरा ये शरीर अच्छे तरीके से आगे नहीं बढ़ेगा। लेकिन ये जो मेरे शरीर के अंदर आंत, ये जो मेरे शरीर के अंदर लीवर, किडनी, हार्ट आया है, ब्लड आया है, आंखें, बाल, ये पूरा शरीर कहाँ से बनकर आया है? ये पूरा का पूरा शरीर अन्न से बनकर आया है। अब हम बात करते हैं अन्न कहाँ से आया है। तो अन्न आया है खेत से। तो खेत क्या है? खेत है भूमि। और भूमि में क्या डालने से फसल होती है? वो होता है जल। और उसको प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या चाहिए? सूर्य की अग्नि। और उसको लहलहाने के लिए क्या चाहिए? वो है हवा अर्थात वायु। और उसको बढ़ने के लिए क्या चाहिए? उसको बढ़ने के लिए चाहिए होता है अवकाश। अवकाश अर्थात आकाश। पृथ्वी की सतह से जस्ट ऊपर ये पूरा अवकाश है। अवकाश अर्थात आकाश है। किसी भाई ने मुझे कहा कि क्या आपके अंदर भी आकाश है? मैंने कहा हाँ, आकाश तत्व मेरे अंदर भी है। जहां जहां अवकाश है वहीं पर आकाश है। इलेक्ट्रॉन गति कर रहा है तो गति करने के लिए उसको एक पाथ चाहिए, एक पथ चाहिए, एक रास्ता चाहिए। वो पूरा रास्ता भी वो पूरा रास्ता भी अवकाश से, आकाश से भरा पड़ा है। इतने माइन्यूट वॉल्यूम में भी अवकाश है। तो इस प्रकार अन्न को बनने में पांचों तत्वों का, पांचों के पांचों तत्वों का योगदान आता है।
तो वो पंच तत्व से मिलकर बना है हमारा अन्न, और उस अन्न से बनता है हमारा शरीर। और उस अन्न को प्राप्त करने में जिस प्रकार की हमारी मानसिकता रही, जिस प्रकार से हमने उस अन्न को अर्जित किया, उसी प्रकार से हमारा मन भी होता है। तद अन्नमयत्वम मनः, अन्न के जैसा ही होता है मन। सरल भाषा में कहो तो जैसा खावे अन्न वैसा होवे मन। तो अन्न को जब हम हासिल करते हैं, प्राप्त करते हैं, तो उसके पीछे की भावना भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। अर्थात वो किसी से लूटा हुआ, किसी का हक मार के नहीं होना चाहिए। लूट खसोट के धन से वो अन्न ना लिया गया हो, तब जाकर यदि हमारे शरीर का निर्माण हुआ है, हमारे शरीर के अंदर बीज का निर्माण हुआ है और हमारे मन, वचन और कर्म में शुद्धता है, तब जाकर हम एक अच्छी संतान की उम्मीद कर सकते हैं। उसके बाद में भी हमारे विचारों में एक पवित्रता हो। जब माता के गर्भ में बालक हो तो उस समय भी अच्छे विचार आए, अच्छे विचार के साथ साथ अच्छा ही भोजन हो, अच्छी संगत हो, अच्छा अपना व्यवहार हो, अच्छा स्वाध्याय हो, तब जाकर एक अच्छे बच्चे की, सुसंस्कारित बच्चे की हम कामना कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज का हमारा प्रतिपाद्य विषय जो था वो यही था कि जो हमारा शरीर है वो पंच तत्वों से मिलकर कैसे बना हुआ है और पंच तत्वों में विलीन होता है, यह तो सभी जानते हैं। अगर नहीं जानते होंगे तो आप उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको भी अलग से एक विषय बनाकर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है और हमको बहुत उत्साहवर्धन मिलता है जब आप हमको इस प्रकार से अप्रिशिएट करते हैं और इस प्रकार से आपका प्यार हमारे प्रति बना रहे। हम जो भी वैदिक सिद्धांत को आपके सामने बहुत ही सरल भाषा में बिना किसी लाग लपेट के, एक जो होता है ना प्रैक्टिकल भाषा, हमारे आसपास के इन्वायरमेंट की जो भाषा होती है उसमें लाने का अपनी तरफ से भरपूर प्रयास करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। नमस्ते।